Hello everyone, welcome to Enlighten Brains. Guys, IGNOU की तरफ से एक नया नोटिस आया है B.Ed वाले स्टूडेंट्स के लिए। आज ही ये नोटिस आया तो मैंने सोचा जल्दी से आपको बता दूं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को इंतज़ार था कि कब उनका Entrance Exam IGNOU की तरफ से लिया जाएगा 2022 सेशन के लिए। सो, IGNOU ने एग्ज़ाम की डेट को ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है। 8 मई 2022 संडे वाला दिन है, उस दिन आपका IGNOU यूनिवर्सिटी Entrance Exam जो है वो कंडक्ट करवा रही है। नोटिस आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। संडे को ऑल ओवर इंडिया इस एग्ज़ाम को IGNOU की तरफ से कंडक्ट करवाया जा रहा है। नोटिस में और क्या-क्या है, हमें एलिजिबिलिटी दी गई है जिसके ऊपर ऑलरेडी मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई थी और आपके काफ़ी डाउट्स को भी मैंने क्लियर किया है। सो अगर आपको फिर भी कोई डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं। उसके आगे एज को बताया गया है कि एज का कोई भी बार नहीं है, इट डजेंट मैटर आपकी एज कितनी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। एडमिशन का क्राइटेरिया और रिजर्वेशन के बारे में भी बताया गया है कि मेरिट बेस्ड जो है आपकी सिलेक्शन होनी है। सो मेरिट के ऊपर आपको मेरिट में आना पड़ेगा अगर आप B.Ed में एडमिशन लेना चाहते हैं। रजिस्ट्रेशन के बारे में भी बताया गया है जिसके बारे में मैंने भी आपको उसी दिन बता दिया था जिस दिन नोटिस आया था कि आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो ओपन हो चुकी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर एग्जामिनेशन फ़ी के बारे में बताया गया है कि थाउजेंड रुपीज़ आपके हैं एग्जामिनेशन फ़ी के, सो उसको आप पे कर दीजिएगा। उसके बाद इम्पॉर्टेंट डेट्स में आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन डेट 8 मई 2022, इस दिन आपका Entrance Exam कंडक्ट करवाया जा रहा है। 2 आवर्स का ये पूरा एग्ज़ाम होगा और आपको कहा गया है कि आप कोई भी फ़ोन या फिर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मत लेकर आइएगा, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है। उसके बाद आपको ये भी कहा गया है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है B.Ed के साथ रिलेटेड, आपका कोई क्वेश्चन है तो आप दिए गए फ़ोन नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर अभी तक आपने IGNOU के Entrance Exam की प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है तो आपको आई बटन में मैंने बुक्स की लिंक दी है, आप उसके ऊपर क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हो उन बुक्स को अगर आप प्रिपरेशन अभी से करना चाहते हैं। उसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं कि Entrance Exam कितना टफ होता है, देखिए टफ तो ज़्यादा नहीं होता है। जितने भी स्टूडेंट्स ने B.Ed के इस Entrance Exam को पहले दिया है उन्हीं से मैंने बात की थी तो उन्हीं से पता लगा कि इतना ज़्यादा टफ नहीं होता है। बात आती है बस मेरिट के ऊपर कि अगर आप मेरिट में नहीं आते हो तो आपकी सिलेक्शन नहीं होती है। So best of luck for your exam, अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा, आई होप आपकी सिलेक्शन हो जाए। सो, ये थी आज की वीडियो, आई होप इससे आपकी हेल्प हुई होगी। Thank you so much for watching. Please do subscribe the channel for latest updates related to IGNOU. Thank you.